और अभी हम निकल रहे हैं डबल डेकर ब्रीज के लिए, तो हम लोग अभी पहुँच गया है, डबल डेकर ब्रीज, यहां से स्टार्टिंग होता है, जर्नी हमारा, इन सभी ट्राविलर को देखके, मुझे डल लगा है अभी, इस न्यारो पैसेज, यहां से, इस अडवेंच сट्रीदिप्तु, यह होता है खासी लैंगवेज में, My name is स्ट्विदेफु, और धंक्यू कैसे कहाई जाता है खासी में, खुबल practice खुबल Clip, को है कहना चाहूँगा इनको तो मुझे कहना परेगा, खुबल लहीक ,खुब लहीयok इचली गर्मी बहुत है तो ज्यादा तर लोग गर्मी में चाय पीना ठीक नहीं समझते हैं अगर मैं पी लेता हूं क्योंकि मुझे चाय पीना बहुत अच्छा लगता है यहां पर एक और ब्रीज है रूट ब्रीज यह देखिए एक चीज में आपको बता दूँ यहां पर जियो का टावर बहुत बहुत ही मस्त चल रहा है इंटरनेट भी मैंने अभी कुछ पिक्टर्स अगरा अबलोड किया फेस्बूक में तो जट से हो गया और यह तिल का टावर भी थोड़ा बहुत आ रहा है और वोड़ा फोन भी चल से जितना भी देखा यहां पर ट्रावलर सब कपल से और दो तीन मैंने गूप देखा जो शायद कोई कॉलेज टूडेंट है लड़का लड़की ऐसे गूप में आये हुए है यहां पर दिखिए टेंट है दिखना है आपको अंदर बन रहा है अभी यह घर तो कोई अगर आ तो फिर यहां पर आप होमस्टे ले सकते हो यहां पर और एक देखो अप सिरीन हों टे यहां पर और एक है जैसे हम ने पहले दिया था चींगल रूट बीज के लिए तो अभी हम पहुंच चुके है डबल लेकर ब्रीज कि पूल्पाजेंच टू कि प्रावा इसे बेंगडरीच ठी। ते यहां से आप जाएंगे, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया, कि ऐसे क्रोस्पिट चलिएगा, पिछला वीडियो में मैंने आपको बताया था, ऐसे स्कॉस्पिट चलिए तो आपको जाने में अस्वानी होगा, और यहां पर देखे नीचे में और यहां पर भरने का पानी जो है, वहां नीचे में भी एक तलाव जैसा कुछ बना हुआ है, तो वहां पर लोग नहा रहा था यहां पर लोग नहा रहा था, और अब अगर यहां पर आके ऐसे नहाने का प्लान आपका कुछ है, तो मैं आपको बता दूँ, यहां पर चेंजिंग रूम है, और अभी में यह उपर वाला हिस्सा से में निकलता हूँ, और नीचे वाला हिस्सा में में जाऊंगा, यह था और यहां से यहां से जारा है, और जाने का मन नहीं कर रहा है, हम अभी क्या करेंगे वहां पर जाएंगे और वहां पर बहुत सारा फिश है तो ऐसे शॉक्स, सूज वगयरा सब खोल के वहां पर पैर जो है हमारा एकड़ पानी के अंदर डाल देंगे और फिश पा एड़ फ्री आप कोस्ट उसका मजा लेंगे तो यह हो गया हमारा ट्रिप पुड़ा यहां पर डबल डेकर बीच का नीचे वाला और ऊपर वाला यह देखिए इतना मश्री है यहां पर आप बस यहां पर आईए आपना स्कॉप तूर्स यहां पर ऐसे उतारिये और यहां पर ऐसे पैर लगा के बैठ जाएए और मश्री आएगा और आपका फ्री में फिश्पा हो जाएगा तो बहुत प्राइम हो गया यहां पर लगभख 30 मिनिट्स वी आप से निकल चुके हैं तो अभी 3 किलो मेर्स और जाना है हम लोग को दा इंट्री पॉइंट जहां से हम लोग स्टार्ट यह थे तो इस बार यह ज बहुत ही खुब्सूरत सा जगह था ही जाने का मनी नहीं कर रहा था मगर क्या करें जाना परेगा और अभी तो लाइंबिंग अप करना परेगा ना इसलिए टाइम थोड़ा ज्यादा लग जाएगा एक्शली मैं कंपया नहीं करना चाहता हूं मगर डेवी स्कॉर्ट्रेल में ट्रेकिंग करके जो मज़ा हम लोग को कल आया था आज इतना मज़ा नहीं आया हाला के डाबल लेकर ब्रीज देखने लायक है बहुत खूब शूरत है आप आपके देख सकते हो उसको क्योंकि नैचिरल ब्रीज है और यह बहुत ही खूब्सूरत तो इसलिए सूरज जो है थोड़ा ढ़ल गया है तो इतना धूफ है नहीं मगर आने के टाइम में इतना धूफ था बहुत तकलिब हो रहा था यहां पर आने के बाद अगर आपको लगता है कि नीचे जाना आपके लिए मुश्किल हो रहा है on the same day तो आप एक काम कर सकते हो इस देखो यहां पर कोई एम के हों स्टे है तो आप देख लिछे मेंने आपको इंफोर्मिशन देद दिया अगर आपको रुकना है यहां पर तो आप रुक सते हो और नहीं तो हमारे जैसे आप चल परी है ऐसा कोई दिक्कत तो है नहीं क्योंकि आने के ताइम में तीन घं जो हम लोग कोफर करके आये थे और अब फिर से अभी जा रहे हैं उस तरफ और फिर से ए ब्रिज जो हम फिर से अभी प्रॉस करेंगे जाने के टाइम पर ठीक हैं परीजन फिर से जड़ दर डर लगता है गो ब्रेंद अगें घ्ल रज फिक परेंग खतीम फिर आप तो आपको अंधर ही अंदर जो है डर डर लगता है लेकिन क्या है डर के आगे जीत होता है और हमेंगी प्रीच इम हो आप और क्रॉस कर लिया है यह दिख रहा है आपको स्टेर्स अभी है हमको चड़ना है सोचिए क्या हालत होने वाला है अभी सिर्फ दो पैर के दो पंद्रा बज़रा आए 2.15 पीम और यहां पर देखिए आप अंधेरा सा हो गया एक्चुली यह जो जगह है एक फोरेस्ट के अंदर है और यहां पर नौर्थ इस्ट में साम जो है अंधेरा जो है बहुत जल्द हो जाता है तो फिर जब आप एक ट्रेकिंग का शुदा करोगे तो बी क्यार्फुल क्योंकि जितना जल्द हो सके सुबह का जितना जल्द उतन सब्सक्रीच को आने के बाद उपर भी जाना है और आना आसान है अगर जाना थोड़ा मुश्किल है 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 एक खासी विलेज पहले भी एक मिला अब जाने के टाइम में भी एक मिला यहां पर देखो एक भाई लकडिया काट रहा है यहांपर में बीफर कुकिंग्स मुझे बहुती सुन्दर लगता है मुझे जब मैं ऐसे पाहार से होते हुए जब जाता हूं कहीं पे भी ट्रेकिंग करते हुए कालिंपोंग दर्जिलिंग यहां पे भी मुझे ऐसे जो हिल विलेज जो होता है वो मुझे देखने को मिला था तो जब मैं जाता हूं इस ताइब के जगह में और ऐसे विलेजर्स मुझे देखने को मिलता है तो एक अच्छा लगता है मन्दब के अंदर बहुत गुट फिलिंग्स I don't have sufficient words to describe that feeling but I feel good देखिए यहां का एक बच्चा खासी जो खासी घर है उन परिवार का एक लड़की वह बंबू का स्ट्रीक लेकर मुझको ओफर कर रही है कि आप एलीजिए और अपना जार्नी जो है वह शुरू कीजिए क्लाइमिंग आपका ओके बड़ी थैंक यू थैंक यू सो मच हाओ नाइस हाँ कितना खुब्सूरत सा लोग है यहां का बहुत अच्छा लगता है ना जान ना पैचान फिर भी एक बच्ची मेरे हिल्प करने के लिए आ गई है एक बंबू का स्टीक लेकर के आप लीजी औ अब चलिए आपको चरने में आसानी होगी जो सीरिया है सीरियल किलर है मजग कर रहो हूं दोन माइंड देख लो आप कि इन्ना स्टेर्स हम लोगों को जाना है और अभी मैं बता दू बारिश हो गया उसी का कमी था अच्छली इन्ना स्टेर्स ए रस्ता काफी नहीं था मुझे चरना है यह रस्ता बहुत ही डिफिकल्ट होता जा रहा है यह ट्रेकिंग तो हम लोगों ने अल्मॉस्ट हाफ अफ दस्टेर्स सोला सो स्टेर्स और लेडी हमने कंप्लीट कर लिया है और हमारा जो गाइड भाई साब है पीछे के तरह अभी है बैठा हुआ काही त अगर को यह फिलिंग भी टाइड राइड ना असान नहीं है यह कल जब हमने क्या था सोला किलोमेटर ट्रेकिंग डेविट को ट्रेल में यहां पर आने के बाद अभी मुझे लग रहा है कि यहां पर सिर्फ तीन चीज़ है एक डिफिकल्ट मोर डिफिकल्ट और मोस डिफि कि मेघालया का हवा है इतना भायचारा फिला रहा है यहां पर है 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 यहां से हम शुरू किये थे हमारा एक ट्रेकिंग लगबख उसी जगह में हम पहुंच चुके हैं तो ममी जी आपके बेटे ने एक और ट्रेक कम्रीट कर लिया है आप भी आईये कभी ऐसे घूमी है क्योंकि नीचे आपके एच का मुझे बहुत सरे अंटिया और अंकल्स मिले जो असान सोल से है जो शोची है और सभी बंगाली है वो लोग भी घूम रहा है ऐसे आप भी आईये और घूमी है ऐसे वीडियो मत देखिए सिफ मेरे ममी को क् सब्सक्राइब को बतना चाता हूं निकलिये बाहर और घूमी है मैं सिफ इस तरीके का ट्रेकिंग के बाद नहीं कर रहा हूं मैं और भी कई जगा है जहां पर आप घूम सकते हो जा सकते हो अगर डिफिकल्ट आपको लग रहा है तो फिर एक स्कीप कर दो मगर और भी जग और हम पहुंच गये है हमारा जार्णी जो है ओ खतम होता है यहां पर और यहां पर होता है अगरा ट्रेकिंग खतम बस यह था स्टार्टिंग पॉइंट बहुत थक चुका हूं मैं तो शायद आज का जो व्लॉग है वह में यही पर खतम करूंगा तो कल हमारा जो प्लैन है मावलिंग नॉंग का है यहां से हम जाएंगे मावलिंग नॉंग क्लिनस विलेज जो है तो बस आज के लिए बस इतना ही कल फीर मिलेंगे आपसे ठेक या बाइबाए